अगкий दोस्तों आईए देखते हैं हम लोग और पैट का ये फैन रूम creator है आई-इसकी अन्बॉक्स करते हो ओस देखते हैं कि क्या क्या प्रोड़क्त साथ में मिला हुआ है दोस्तों का लुप देखिए इसके साथ में ये बाक्स मिलता है साथ में और पेट का यह देख रहे हैं इसमें कुछ इसके इंफॉर्मिशन दे रखी है टीपल सेफ्टी एश एश्यूरंस हैंडेट प्रसेंट प्यूर कॉपर वायर मोटर तू हीट स्टेटिंग नॉप दोजार वाट का पावर है इसे कि आपको दिख रहा है थर्मो प्रमारी थे जैसे कि आप देख रहे हैं और इसमें इंफॉर्मेशन दे रखा हुए आई दोस्तों देखते हैं जैसे कि आपका ट्रिपल सेफ्टी एश्यूरंस दे रखा हुए इसमें 100% प्यूर कॉपर वायर मोटर दे रखा हुआ है और आपको जो भी इंफॉर्मिशन जो पहले दे रखा था वही बता रखा फीचर्स क्या क्या है सैगिंग स्टेजिंग टाइब लॉंग लाइफ हीटिंग इसकी अच्छी है साथ में क्या है कि डबल हीट ऑटो कट प्रोटेक्शन सबसे चिवाद यही है कि इसमें और और भी वराइटी मिलते हैं इसमें आट आपको ऐसे फैन की दरह भी यूज़ कर सकते हैं इसको मैश ग्रिल भी इसमें दे रखा हुआ है थर्मोशेट सेटिंग दे रखी हुए यह टर्मजर कंट्रोल के लिए कूल टच बॉड़ी दे रखा हुआ है और कॉड दे रखा है सब वायर वाइंटेज फेसलिटी साथ मे आप कि मैनुफेक्ट्रिंग तो अच्छी रख रही है आए अंदर देखते हैं क्या क्या है यह आपका वायर का कॉड़ दे रखा हुआ है इसको हम निकाल लेते हैं जैसे कि अच्छे क्वालिटी के दिखिए दोस्तों यही अंतर है ब्रैंडेट कंपनी का और अनब्रैंड ब्रैंडेट कंपनी में देखेंगे आपके वायर की क्वालिटी बहुत अच्छी होती है और यह बहुत इंपोर्टेंट होता है कोई भी हीटर या ब्लोवर में कि अकर आप वायर की क्वालिटी खराब है तो शौट शर्कृट होने के चांसे बढ़ जाते हैं इसलिए वाय ब्रैंटी बहुत अच्छी है और साथ से इसको हम यह खोल के देखते हैं कि वायर को दिया है साथ में अब इसका पैकिंग हम खोलते हैं कि अगर कि अगर कर दो तो बहुत हलका है यह बहुत लाइट वेट का दे रखा हुआ है कि जैसा कि आप देख रहे हैं कि दुष्क ये का फैन दे लाख हुआ है और यह जो हम बात करना ते फैन है ये यह यह घरम कैंगा कर सकते हैं दोस्तों और यह आपका फैन दे रखा हो यहां से ब्लोवर का जो एरे वह पास होगा दूस्तों आई इसको हम जल्ली ही खायंगे और यसमें सर्किट में लगाए कर देखते हैं कुछ इसमें इनव पो की यह, अर तो सब कम्पनियों में इस ब्लूय नहीं रखा होता है और यह यह यही पहचान होती है तो आईए हम इसको जली ही इसका वायर को पूरा खोल के इसको हम एलेक्ट्रिक सर्कृट पर लगाएंगे और इसको देखेंगे अब जा रहे हैं हम इसको लगाने जैसे कि आप देख रहे हैं यह सोल एंपियर का स्विच है उसी पर आपको लगाना यह बगल में देख रहे हैं आपका नॉर्मल स्विच तो नहीं लगाना क्योंकि इसकी वाटेज हजार दोजार पर काम करेगा तो इसको हमेसा आपको ज्या इस पर ऐसे हाद लाया कर देखिए गरम गरम इदम हवा आएगी अपकी अलग अलग नॉप दे रखा हुआ है इसका अब जेकरें फैन है यह है और यह थर्मोस्टेट दे रखा हुआ है अपने साथ से गरम जदा कलने के लिए दोस्तों यह सिंपल एंड सोवर सिर्फ फैन पे तो यह एक वेल्वाला यह दूसरा रखन है इसको के हेटिंग की कॉलिटी है कितना गरम करना है अब कर सकते हैं यह मैक्सिमाम वैल्व है और यह मिनुम यहां पर ब्लॉक हो यह बंद हो गया यह देखिए इस अगया देख रहे हैं दोस्तों नेक्स वीडिए मैं आपके fan blower heater up